पुलिस की तरह अब होमगार्ड्स को भी सुविधाएं मिलने जा रही हैं। Pandit Deendayal Upadhyay cashless state health card योजना लागू होने से अब होमगार्ड अपना मुफ्त में इलाज करा सकेंगे। डीआईजी होमगार्ड संजीव कुमार शुक्ला का कहना है कि होमगार्ड के कार्ड प्रक्रिया में कर्मचारी का विवरण लेकर कार्ड बनाया जाएगा। इसके बाद होमगार्ड किसी भी तरह की बीमारी होने पर अपना और आश्रित परिजनों का इलाज करा सकेंगे।
होमगार्ड्स के कल्याणकारी कार्यों में प्रदेश सरकार की बड़ी अहम भूमिका लगातार है और उनके वेलफेयर के बारे में उन्होंने नई नई चीज़ें, जो सुविधाएं उनको मिल सकती हैं, उसकी व्यवस्था कराने की एक तरीका अपनाया है। इसी क्रम में हमारे होमगार्ड जवानों को एक Pandit Deendayal Upadhyay cashless state health card योजना एक लागू कर दी गई है, जिसके अंतर्गत सभी के हेल्थ कार्ड बनाए जा रहे हैं, जिसमें उनका पूर्ण विवरण होगा। सारे विवरण के साथ उनका जब हेल्थ कार्ड बन जाएगा तो उनको बीमारियों में इलाज के लिए चिंता नहीं करनी पड़ेगी और निश्चिंत होकर वो अपनी बीमारी का सुचारू रूप से इलाज करा सकेंगे।
होमगार्ड के इलाज के लिए सरकार सरकारी और प्राइवेट हॉस्पिटल को चिन्हित किया जा रहा है। चिन्हित किए गए अस्पतालों में निःशुल्क इलाज कराने की व्यवस्था की जा रही है। अब तक होमगार्ड को कल्याण कोष से 10,000 रुपए की सहायता इलाज के लिए मिल रही थी। होमगार्ड को प्रतिदिन 852 रुपए वेतन मिल रहा है। कैशलेस योजना लागू होने से होमगार्ड्स के चेहरे खिल रहे हैं।
उनके उसमें जो अनुमान किया जाएगा, उनके जो आश्रित होते हैं और जो एक उनकी परिभाषाएं दी गई हैं उनके परिवारजन की, परिवार की जो निर्धारित भाषा है, उनकी पत्नी और उनके बच्चे, और तो इस तरह की उनकी सुविधाओं का उनका भी ख्याल रखा गया है।
पंडित दीनदयाल उपाध्याय राज्य कर्मचारी कैशलेस चिकित्सा योजना के तहत राज्य कर्मचारी और पेंशनर्स और उनके आश्रितों को आपातकालीन और असाध्य रोगों के कैशलेस उपचार की सुविधा दी जा रही है। होमगार्ड पुलिस के साथ कंधे से कंधा मिलाकर कार्य कर रहे हैं। आगरा जिले के 2400 होमगार्ड्स का लाभ उठा सकेंगे। पुलिस की तरफ से मिलने जा रही सुविधा को लेकर होमगार्ड्स में खुशी की लहर है।